ये दोने एलाइंस पार्टी की जीत है लेकिना सबक भी है कि बहुत कम सीट मिला है इनको आननेवल भविश में ध्यान दें बिहार के बिहार की जनता के लिए ध्यान दें यहीं और क्या वोलें यह जनता की जीत है डेमोक्रेसी की जीत है जनता जो चाहा वो उसने किया जो भी डेमोक्रेसी की होना चाहिए था लोगों ने से साइलेंट वोटर कहा जा रहा था कब आई पीयल भी मैच था कल एक तरह या भी मैच था मतलब कि लास्ट टक मैच गया कभी टंदन मेच नहीं रहा यह उगा था कभी भी एक one-sided नहीं रहा हमेशा दोनों पार्टियों को लगा जो दोनों पार्टिया कॉंटेस्टेंट जो थी जो लीड पे थे आरजेडी हो गए हमारे महागटफंदन हो गई और एक हमारी जो इंडी है तो कभी भी किलियर नहीं हुआ कि सामने वाली पार्टि जीत रह पूर ओर हमें लगता है कि आने वाले सहमें भी इंपूर्वमेंट एडवलोपमेंट होगी कुछ पुछी यहां तवनों बोलेगे कि हमारे खेंड बोलेंगे असे प्रसवाइब रहें तामने पैटल थे तुम आदे हैं वि धिश्टमटें आ पकार्ट नहीं in इन अपकमिंग इयर्स बिहार इज डेवलबिंग नेशन बिहार का सबसे अच्छा यह रहा है कि अभी 15 साल में जो किये हैं हमारे नितिश कुमार जी आने वाले समय में भी एक्सपेक्टेशन इतना ही है रहेगा और जितना अच्छा से यह अभी कर रहे हैं और आने वाले दि आने अग्सपेक्टेट है यह तो अनेक्सपेक्टेट है और एंडीए भी थे और बहुत सारे पार्टियों थे अब डेमोक्रेटिक कहां नहीं जा सकता है यह क्या ना में शोल्जर शिंग फोल्जर इस फैसले की उमीड थी जो डिशेन आया है जो जीत हुए एंडीए की उमीड थी उमीड बिल्कुल थी और मैं बता रहा हूं आपको मैं एक सो बात में बताना चाहता हूं कि हम लोग जंगल राज में जाने से फिर बच गया और और मैं इस फैसले कुछू